हाईलो बच्चो कैसे आप सब लोग बच्चो आज हम एक बड़े ही प्रैक्टिकल टोपिक के बारे में बात करेंगे अज़िए काने रोग Core, how to avoid stress while need preparation आप लोग नीम की तियारी कर रहे हैं या किसी competitive exam की तियारी कर रहे हैं तो stress को कैसे आज़िए ही बच्चो कंई बार मच्चो के बारे में ही कंई बड़ी ख़बरे मिलती हैं तो उनको देखके बिंगे टीचर या उनको सुनके तो बड़ा हम लोगों को बुरा लगता है तो मैंने सोचा के क्यों ना इसके उपर एक वीडियो बनाया जाए कि स्ट्रेस को अवोइड करने के लिए हमें किन बातों पर ध्यान दखना चाहिए तो बच्चो कुछ बातें जो मेरे दिमाग में आती हैं पहला जैसे कि पैरेंट प्रेसर कई बार पैरेंट का प्रेसर होता है कि पडोसी के बच्चे ने ये किया है आपको ये करके दिखाना है हमें पडोसीयों से आगे बढ़ना है बेटा हमें किसी पडोसी से तुलना नहीं करनी पेरेंट अपनी जगे ठीक हैं वो आप पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आपके उपर पैसा स्पेंट कर रहे हैं तो वो आप से कुछ एक्सपेक्टेशन्स भी रखते हैं लेगिन कई बार वो एक्सपेक्टेशन्स को बच्चा दूसरे तरीके से ले लेता है यानि पेरेंट का जो प्रेसर है हमें पेरेंट की बाते सुननी चीए तो मैं तो इसका एक असान सा तरीका बताऊँगा कि पेरेंट की बाते सुनो इस कान से सुनो इस कान से निकाल दो और जितना आप में potential है उस potential के अनुसार अपनी पढ़ाई करो parent का काम है बोलना कई बार parent अपने को ताना भी देते हैं तो उस चीज को अपने को दिल पे नहीं लेना चीए कहना चीए हाँ ठीक है ममी पापा अपना अच्छा से करेंगे और अच्छा करेंगे तो अपने potential के हिसाब से जितना आप से हो सके उतना आप कीजिए parent का जो pressure है उसको एक कान से सुनिए दूसरे से release कर दीजिए दिल पे लेने की जुरूरत नहीं है ठीक है कई बार हमारे जो parent होते हैं वो बहुत जादा educated नहीं होते इस वज़े से भी एक reason होता है कि वो हमारे उपर unnecessary है थोड़ा जुरूरत से जादा हमें सुनने लग जाते हैं थोड़ा जुरूरत से जादा हमारे पर pressure डालने लग जाते हैं पर कोई नहीं हो हमारे parent है उनका काम है सुनाना, सुनाने दोयार अपना काम क्या है जितना अपने में potential है उस potential के according काम करना तो extra बातों को एक कान से सुनना है दूसरे कान से निकाल देना है और दिल के उपर कोई भोज नहीं रखना है याने उनकी बातों को दिल पर नहीं लेना है ठीक है चलिए पहला point तो होगा दूसरा point refreshment and study approach कई बार हमें जब 3-4 महिने हो जाते हैं लगातार पढ़ते पढ़ते हमें लगता है कि यार मेरा तो जीवन खराब हो गया मैं सिरो पढ़ने के लिए ही पैदा हुआ था मेरी जिन्दगी में बाकी चीजें कुछ नहीं है दूसरे बच्चे तो बड़ा enjoyment कर रहे हैं अप अब इसका क्या तरीका है इसका तरीका ये है कि जब आप पढ़ाई करते हो तो सिरफ पढ़ाई के बारे में सोचो अपनी पढ़ाई को एक रफ टाइम टेबल के हिसाव से करो जैसे मैं कही रहा कि आपने 6 घंटे का सेल्फ स्टेडी का शेडूल बनाया दो घंटे आपने मन लगा के जी तोड मेहनत की, फिर बीच में एग घंटा चिल मारो, रिफ्रेस्मेंट, मज़ा लो जिन्दगी का, अब रिफ्रेस्मेंट क्या कर सकते हो, अपने दोस्तों से बाते कर सकते हो, आपके पास स्मार्टफोन है तो स्मार्टफोन में, रील से कि यह स्मार्टफोन को कहीं चुपा दो जब आप पढ़ रहे हो तो जो आपका पढ़ाई का दो गंटे का सेडूल कंप्लीट हो जाता है फिर आप अपने स्मार्टफोन को निकालो और इंटरनेट ओन करो नोटिफिकेशन वगारे चेक करो अपना टाइम पास करो फिर से हमारा उसके उपर ध्यान रहता तब नोटिफिकेशन आते हमारा ध्यान बटक जाता है अगर स्मार्टफोन का इंटरनेट ओफ करके उसे साइलेंट पर करके हम छुपा देंगे तो फिर हमें डिस्टब नहीं करेंगा फिर हम उसे रिफ्रेश्मेंट के सोर्स की तरह इस्तम होगे ठीक है ऐसनल इंडोर गेम प्ले कर सकते हो आप को एक्साइज कर सकते हो रिफ्रेश्मेंट वाले टाइम में आप आदा कोना घंटा सो nostrum रिफ्रेishmen पके ताइममे या कोई थोड़ा बहुत मूवी का पार्ट आप देख सकते हो, बाकी पार्ट नेक्स ब्रेक में देख लेना, तो इस तरीके से आपकी पढ़ाई भी हो जाएगी, और दो ब्रेक के अंदर आपने अपना मूवी भी कम्पलीट कर लिया, तो कहने का मतलब ये है, कि आप जीवन को जीते हुए पढ़ाई करो, खुद को मार मार के नहीं पढ़ना है, में रिफ्रेश्मेंट टाइम में भी हमें सिर्फ पढ़ते नहीं रहना है रिफ्रेश्मेंट टाइम में हमें खुल के जीना है दुनिया में क्या चल रहा है उसके बारे में अवेर रहना है न्यू चैनल आप देख सकते हो रिफ्रेश्मेंट टाइम में तो बहुत सारी चीज सकते हैं भी रख सकते हैं उसमें रिफरेस्मेंट भी बीच-बीच में होते रहेंगे अगर छे अगर छे गंटे कि शेल्फ स्टेडिय में आप मन लगा के फुल कंसंट्रेशन से पढ़ोगे तो उसमें 8 गंटे का काम कर सकते हो, बोलो कैसे, जब तुम 2-2 गंटे के आपने 3 स्टूल बनाए, तीन सिफ्ट बनाए आपने 2-2 गंटे की, तो उसमें आप क्या काम करो ना, टार्गेट बनाओ, य जैसे ही आपका target complete हो गया, दो घंटे अच्छे से study आपने किया, brain थोड़ा saturate हो जाएगा, फिर आपने refreshment किया, chill मारा, फिर से आपने अब छोटा सा target बनाया कि इस दो घंटे मुझे यहां तक का काम करना, फिर दो घंटे पढ़ाई करी, उसके बाद फिर refreshment, फिर chill किया, तो इस तरीके से पढ़ो, इसमें क्या होगा, कि अपने को जीवन जीने में मज़ा आएगा, और जीवन जीते हुए हमारी पढ़ाई चलती रहेगी, ठीक है, तो ये इस तरीके से हम दोनों चीजों को handle कर सकते हैं, एक आता है less marks in mock test, जो हमारी stress का एक important reason होता है, कि mock test में कम नं मेंली दो कारण होते हैं, या तो आपने revision नहीं किया होगा, उस topic अच्छे से उस वज़े से आपके नंबर कम आए हैं, तो next time ध्यान रखो, कि जो भी test आता है, उसका आपने अच्छे से revision करके जाना है, और दूसरा reason हो सकता है, कि आपका topic कमजोर है, वो topic आपके समझ में न करो, अपने teacher से मिलो, उन से समस्या का समाधान पूछो, अपने mentor से मिलके समस्या का समाधान पूछो, और बहुत सारे आजकल तो online resource level है, तो जो topic आपका कमजोर है, उसका थुड़ा research करो, उसके कोई अच्छे से videos देखो, कोई अच्छे से teacher के, ठीक है, तो topic आपका strong हो है, तो कहने का मतलब यह है, कि समस्याओं से हमें भागना नहीं है, समस्याओं को ढूंड़ना है, और फिर उनका समाधान करना है, यही जीवन है, यही life है, तो revision करके हमें अच्छे से जाना है, और जो weak topic है, कैसे भी करके उसको strong करना है, तो अगर यह अपना हो जाएगा, तो mock test में नंबर कमाएंगे ही नहीं, avoid overthinking while study, कई बार जैसे मैंने आपको बताया, कि दो गंटे पढ़ाई फेर refreshment, दो गंटे पढ़ाई फेर refreshment, बच्चा क्या कर रहा है, और बीच बीच में ख्यालों की दुनिया में है, कि मेरा medical college में नहीं हुआ, तो क्या होगा, हो गया अब इस अपने मत बुनो अभी, दो गंटे तुमने decide किया था कि मन लगा के full speed, full concentration से पढ़ेंगे, तो full concentration से पढ़ो, बीच में कोई भी दिमाग में thought नहीं आना चाहिए, और इस overthinking से बचने का वही एक तरीका है, कि जो भी आपने study slot बनाया है, उसका target decide कर लो, और उस target को achieve करने के लिए full speed के साथ पढ़ो, जैसे तुम paper complete करने का target लेके चलते हो, और तीन गंटे कैसे पूरे हो जाते हैं, पता ही नहीं चलता, इसी परकार से daily जैसे हम paper attempt करते हुए, वही concentration आपके daily, आपके study schedule में पढ़ते हुए होनी चाहिए, ठीक है, चलिए, तो overthinking को हमने avoid करना हैं, जो भी सोचना है, refreshment वाले time में सोचो, overthinking बिलकुल नहीं करने, यह सब सेम content reason है, जिसकी वज़े से बच्चा पढ़ता बहुत और number भी नहीं आते, overthinking को avoid करो, तरीका मैंने बता दिया, उसको apply करो, share problem with teachers, कोई भी problem आती है, तो आप अपने teachers से, अपने mentors से, अपने मालों से, उस problem को share करो, अपने तगमत रखो problem को, share करो, बाटो, problem को जितना बाटो गयो उतनी कम हो जाएगी, उसके solutions आएंगे, solutions को apply करो, अपने आप problem भाग जाएगी, put your maximum effort, बेटा एक exam आपकी काबिलित को check नहीं कर सकता, एक exam आपके जीवन में कामियाब, ना कामियाब ह कोने के पैमाने को निर्धारित नहीं कर सकता, आप में जितना effort है, आप उतना effort लगा के study करो, पेपर में नंबर कम आते हैं, कमियाब ढूंडो, कमियों को दूर करो, उसके बावजूद भी जो marks आ रहे हैं, उसको accept करो, acceptance is the real solution in life, चीजों को accept करना सीखो, नंबर कम आ रहे ह ये सब करने के बावजुद भी कोई बात नहीं, आने दो कम, क्योंकि भगवान ने हमारे लिए वो सोच रखा होता है, जो हमारे लिए अच्छा होता है, वो नहीं जो हम सोचते हैं, तो कुछ पल में कुछ चीज हमें आज बुरी लगती है, कि यार ये मेरे साथ क्या हुआ बुरा हुआ, जब लेकिन आप पात साल बाद सोचते हैं, तीन साल बाद सोचते हैं उसी चीज के बारे में, तो आपको पता चलेगा यार ये तो बुरा नहीं, अच्छा था, इसका मतलब कोई चीज जो आज हमें फैवरेबल नहीं लगती, तो पता चलेगा कि वो चीज हम हमारे लिए फेवरीबलथी हम्में 2-3 साल बाद पता चलेगा तो इसलिए बच्चों हर एक बच्चे की पडुबा हर एक बच्चे का टekenकर बड़ेटेलेंट हर एक बच्चे का पोटेंशिल अलग-अलग होता है je तो उमीद है मेरी ये बाते हैं आप अपलाई करोगे और अपलाई करेंगे तो आप जाधा पढ़ते हुए जाधा स्ट्रेस आप में नहीं होगा ठीक है और हमें स्ट्रेस बेटा लेना भी नहीं है स्ट्रेस लेने से कोई पाइदा थोड़ी ना नुक्सानी है जब जिस एवरी संडे एट सेवन पीम मैं एक लाइव इंट्रेक्शन रखोंगा स्टुडेंट के साथ तो जो जो बच्चे मेरे चैनल पर जुड़े हुए हैं वो इस लाइव इंट्रेक्शन में अपनी प्रोब्लम सेयर कर सकते हैं कि पड़ने में क्या प्रोब्लम आरी कहा हैं स्ट्रेक्शन पड़ने में प्रोब्लम आरी किसे मैंम kitchen करें बायो कैसे मैंनेज करें मतलब subject related नहीं general study related problem जो है आपकी study में जो problem चल रही है लाइफ में कुछ challenges चल रहे हैं उनके बारे में आप खुल के discuss करो ताकि आपका मन हलका हो जाए और मैं आपको problem का solution आपके साथ share कर सकूँ अपने experience के आधार पे तो नीचे टेलिग्राम का एक link दिया होगा उससे आप टेलिग्राम से मेरे साथ जुड़ जाओ ताकि अगर इस schedule में कोई भी बदलाव होता है तो वो मैं वहाँ पे आपको inform कर सकूँ ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि every Sunday 7 p.m. हम एक one-to-one interaction रखेंगे जिससे आप लोगों की जो problem है उनको मैं solve करने की कोशिस करूँगा ठीक है तो बच्चो यह मैंने as a teacher सोचा कुछ चीजें कि आप लोगों के साथ share करता हूँ उमीद है यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को like जरूर करें चैनल को subscribe कर करें तो बच्चो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छे से टोपिक के साथ